Hello, hello.
ये जो पब्लिक है ये सब जानती है, पब्लिक है। ए बाबू Ye Public Hai, पब्लिक।
अम्मापुर विधानसभा में इस वक्त मौजूद हूँ और देखिए जैसे ही गांव में हमारी एंट्री होती है, एक तस्वीर मैं चाहूँगी कैमरामैन को आपको दिखाए, जहां पर सामने लिखा है साफ शब्दों में, लोकतंत्र का ये आधार है, वोट ना कोई हो बेकार। यानी कि ये जो दो लाइनें लिखी है यहाँ पर, शायद चुनाव के माहौल के हिसाब से बहुत अच्छी है। और ये देखिए गांव की कुछ महिलाएं आपको तस्वीरों में नजर आ रही होगी, पूरा गांव का माहौल है। कहीं आपको गाय के बच्चे नजर जो है नजर आ रहे होंगे, कहीं आपको यहाँ पर बैल नजर आ रहे होंगे। और देखिए कि जो महिलाएं हैं वो इनका चारे का इंतजाम भी कर चुकी है और फिलहाल जो है इनको चारा डाल दिया गया। क्योंकि गांव में मौजूद हूँ, एक चाची मुझे मिली है, मैं चाहूँगी उनसे बात करूँ। आप इधर आइए, सबसे पहले तो अपना नाम बताइए। आपका नाम क्या है?
त्रिवेणी।
अच्छा, मुझे ये बताइए, अभी आपसे मैं बात कर रही थी ऑफ कैमरा, आपने कहा कि सरकार वही अच्छी जो हमारे लिए काम करे। आपके लिए कौन सी सरकार अच्छी है?
मोदी अच्छी है वह तो मोदी के।
अच्छा।
और कम जब मोदी दे रहा वो सब सारा सुविधा है तो वही अच्छी है। हाँ तो मोदी दे रहे हैं।
अच्छा, क्या मिला पाँच साल में?
पाँच साल में दो दो हजार रुपया मिले किसानों को, थोड़ी थोड़ी जमीन है उनके नाम।
हाँ हाँ,
और देखो ये चामर गेहूँ और कचना मिल करे ये नॉन मिलतू है और क्या मिलतू है,
सब कुछ मिल गया, मतलब राशन की सुविधा सारी सरकार ने दी है।
हाँ राशन मिलो है एक महीने में दो बार, दो बार मिलो है।
हाँ, एक महीने में दो बार। तारावती जी, ये सब गांव में जितनी भी औरतें रहती है, क्या काम करती हैं ये लोग? खेती वगैरह भी करते हैं?
खेती करती हैं, खेती करते हैं।
आप भी जाती हैं?
हाँ, हम भी जाते हैं।
कितने बजे जाती हैं सुबह?
सुबह खाना बना के डंगन को पोई को संवार के तब भी जाते हैं।
अच्छा, कहाँ रहती हैं आप यहाँ पर?
हाँ, फिर यहाँ पे आपका घर मेरा अंदर है, यहाँ पोए बनते हैं।
अच्छा, मुझे बताइए सरकार किसकी अच्छी है, वजह क्या है?
मोदी जी की वजह क्या है, सारी सुविधा हैं, कहीं घूमो दरिया बिटिया खुले में घूम रहे हैं, कितनी बढ़िया सुविधा है, खाने के इंतजाम रख रहे हैं, और क्या चाहिए, बहुत बढ़िया है हमें तो।
अच्छा अच्छा, मुझे बताइए, जैसे ये जो पशु है, एक समस्या रहती है कि खेत में आवारा पशु आ जाते हैं और चर जाते हैं पूरा,
हाँ, वो फसल को खा जाते हैं, वो गैया अभी भी यही हाल है।
अभी भी यही हाल है? अच्छा, आप ये मुझे बताइए सरकार कौन सी अच्छी है?
हाँ, अच्छी तो यही है, यही अच्छी है।
हाँ?
तो क्या करना, बहुत मजबूरी है, छोड़ी तो हम ही सबने बिन्ने तो उन्हें छोड़ी है।
चल रही है सो अबे तो यही है अच्छी।
चलिए, कह रहे हैं सरकार ये अच्छी है। आप मुझे बताइए काम किस सरकार का अच्छा है?
काम सही है, मोदी योगी कोई सही है काम तो वैसे।
अच्छा, खेती करती हैं आप?
हाँ, खेती करता है।
कितने बजे जाती हैं सुबह?
सुबह का जब खेती नहीं कोई तो लेट ही जाएंगे।
अच्छा, ये मैं देख रही हूँ पीछे जो है गन्ने के पड़े हुए हैं।
हम्म। ये तो पूरे पूरे दिन छोड़ते, जब पोए पालेंगे डंगर पालेंगे तो क्या हुए।
तो चारा वगैरह इसी से निकल जाता होगा।
और का
अच्छा थोड़ा इधर आइए, मैं थोड़ा बात करूँ आपसे। मुझे बताइए सरकार ने क्या दे दिया, महिलाओं के लिए क्या किया है?
कछु ना किया, का दाओ कछु ना दाओ।
वो तो कह रही है चाची जो खड़ी है कि राशन की उपलब्धता हो गई है।
तो उनका तो राशन जब मिलेगा तो उनका तो है सुविधा, जब हमें ना मिल रहा तो हम तो अपने नहीं कराएंगे।
अच्छा, क्यों नहीं मिला, वजह क्या है?
जब राशन कार्ड ना बन रहे हैं तो कहाँ से बनाएंगे राशन कार्ड? दो जना के बनना रहे हैं, जाके दो जना के बनाएंगे ना तो राशन कहाँ से मिलेगा?
हाँ,
वो बनाई नहीं।
अच्छा, आपका राशन कार्ड ही नहीं बना है। चलिए, बच्चे स्कूल जाते हैं आपके?
नहीं जाते हैं।
अच्छा, अभी तो स्कूल बंद हो गए इसलिए नहीं जा रहे होगे। यहाँ पे कितना दूर जाना होता है स्कूल के लिए बच्चों को?
पता नहीं, थोड़ी दूर जाना पड़ता है।
अच्छा, पति जाते होगे छोड़ने के लिए, आप तो जाते नहीं होगी।
नहीं, बच्चे छोटे छोटे हैं इसलिए पढ़ते नहीं।
यही सरकारी स्कूल है, प्राइवेट है, यही पंचघर पे यहीं पे जाता।
पढ़ाई कैसी है यहाँ पे स्कूलों की?
सही है पढ़ाई।
टीचर आती है टाइम पे?
हाँ, टाइम से आती है।
अच्छा, एक सवाल है, मैं ज़रूर पूछूंगी, महिलाओं की सुरक्षा को लेकर आप क्या सोचती हैं कि मौजूदा सरकार ने ऐसा काम किया है कि महिलाएं अपने आप को सुरक्षित समझे? सरकार ने कानून व्यवस्था को लेकर कैसा काम किया है?
बढ़िया बाबू, बढ़िया।
कैसी सरकार है? सरकार कैसा काम कर रही है?
अब जिनके लिए कर रही है उनके लिए तो ठीक कर रही है, जिनके लिए ना कर रही है उनके लिए ना कर रही है।
आपका क्या कहना है?
हमारा कहना तो ये है कि मतलब सरकार जैसे पुलिस है और, और सरकारी लोग हैं उनके लिए क्यों ना बढ़ा रही है आगे के लिए। हाँ
मतलब आप कह रहे हैं कि प्रशासन में भागीदारी बढ़नी चाहिए। खैर, मुझे ये बताइए, आपकी कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश की कैसी हो गई है पहले के हिसाब से?
वैसे तो ठीक है।
और ये कुछ लोग हैं जो यहाँ पर खड़े हैं और उनसे मैं बातचीत करूंगी। अम्मा जो है बोल रही है लगातार, उन्हीं से पूछ लेती हूँ। अम्मा, सरकार कैसा काम कर रही है?
हाँ, बढ़िया कर रही काम।
हाँ,
हाँ, सब चीज़ मिल रही फ्री की मोदी की हैं?
हाँ,
राशन मिल रहा हुआ है, पैसा नहीं मिले हैं मोदी के।
हाँ,
और जब जब राशन मिल रहा हुआ है, तीन दफे राशन फ्री मिलेगा
हाँ,
ना।
हाँ।
ज्यादा दफे मिलेगा।
हाँ हाँ
अच्छा अम्मा, ये बताओ कि अ, पहले की सरकार में और अब की सरकार में कितना अंतर है?
अब अब सही है, बढ़िया है।
अच्छा, महिलाओं के लिए कौन सी सरकार ने अच्छा काम किया?
हाँ,
अखिलेश जी की सरकार ने, मायावती की जी की सरकार ने या योगी जी की सरकार ने?
जिन होगी ना अब जिन बढ़िया करो काम।
अच्छा, हाँ,
हाँ मोदी, हाँ मोदी ने सही करो है। हाँ, सब चीज मिल रही है, फ्री मिल रही है, फ्री मिल रही है सब चीज।
अच्छा, ये बताओ काम किसका अच्छा है? ये तो, ये तो बता दो काम किस सरकार का अच्छा है?
मोदी को अच्छो और किनको क्यों बिन्ने का का तो सब राशन गल्ला सभी दो फ्री है।
काम कैसे अच्छा है ये बताओ। हाँ, और क्या किया इसके अलावा, और क्या काम किया है?
हम्म। और तो कुछ ना किया तो क्या किया।
<laughs> शर्माती बहुत है औरतें यहाँ की। आगे की तरफ चले गए और लोगों से चर्चा करते हैं और उनका भी मन टटोलते हैं कि क्या कहते हैं, क्योंकि गांव में जब आप आओगे तो ऑफ कैमरा तो बहुत बातचीत होती है, लेकिन ऑन कैमरा ज़्यादा कोई बोलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। चलिए आगे समझते हैं समीकरण को अमांपुर विधानसभा के।
अमापुर विधानसभा क्योंकि कवर कर रही हूँ, एक नज़ारा दिखा देती हूँ। ये पीछे आप देखिए, आपको खेत नजर आ रहे होंगे, हरियाली नजर आ रही होगी और ये यहाँ के स्थानीय लोग हैं जो कि खेती कर रहे थे और वापस लौटते समय हमने इनको रोका और इनसे बातचीत करने की हमारी इच्छा जो है वो जागी और क्योंकि खड़े हुए हैं लोग बातचीत कर लेते हैं। और ये देखिए एक भाई जो है उनके कट्टा आपको नजर आ रहा होगा जो कि यूरिया लेकर यहाँ पर पहुंचे। भैया, यूरिया के रेट में पिछले पाँच सालों में कितना परिवर्तन हो गया है?
यूरिया के परिवर्तन में हुआ है, जैसे पहले पचास किलो की बोरी आया करती थी, अब पैंतालीस किलो की बोरी है, रेट उतनी ही है, रेट में कोई गिरावट नहीं हुई, नहीं वजन कम हो गया, गिरावट कुछ नहीं हुई है।
हम्म, हम्म।
ये
गिरावट कुछ नहीं हुई और बजट बढ़ गया।
बजट हाँ, बजट बढ़ गया, बढ़ गया।
हम्म। पुरानी सरकार में क्या रेट था और अब की सरकार में कितना रेट है?
पुरानी सरकार में था तीन दो सौ सत्तर रुपये का रेट, अब तीन सौ तीस, तीन सौ ब्लैक में मिलती है, तीन सौ साढ़े तीन सौ की मिलती है। और छोटे छोटे किसान उन्हें दिक्कत होती है लाने में।
हम्म। ये कितना दूर से लेकर आते हैं, कहाँ जाना पड़ता है?
बस ये फैक्ट्री मिल से लाते हैं, मिल फैक्ट्री से, मार्केट से।
कितना दूर है यहाँ से?
यहाँ से एक डेढ़ किलोमीटर पे पैदल, साइकिल जो भी है सुविधा उसी चले जाते हैं।
हम्म, पैदल जाते हैं आप लोग? हाँ। अच्छा, लेकिन सरकार कह रही है कि जो यूरिया के रेट बढ़े हैं, जो खाद पे जो रेट बढ़ जाते हैं, उनको लेकर बात करेगी। अखिलेश सरकार कह रही है कि सरकार अगर बनती है तो कम करेगी। आपको क्या लगता है किससे उम्मीदें ज़्यादा है?
सरकार बनेगी तो रेट तो कम होंगे ही, और ना बनेगी तो रेट नहीं कम होंगे।
हम्म। तो यानी कि आपको कौन लग हम्म।
हमारे यहाँ पर गन्ना की खेती ज़्यादा है, ठीक है, और दो नंबर का गन्ने का पेमेंट होता है, एक नंबर का साढ़े तीन सौ का रेट है, गन्ने का पेमेंट नहीं होता है। एक साल हो गई पेमेंट नहीं हुआ है अभी।
खेती किसान करता है, हर फसल उगाता है, लेकिन दाम सही समय पर नहीं मिल पाता।
ना दाम कोई ना है वहाँ के।
कोई दाम नहीं है किसी खेती का।
हाँ।
किसान के जान लो कम हो जाते हैं और यूरिया में ज़्यादा बढ़ जाते हैं, डीजल में ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
हाँ। हम्म। यहाँ पे कहाँ है अपना खेत, किस तरफ है?
हाँ।
ये अपनी खेत है सब सारे।
ये सब खेत ही हैं।
अच्छा, ये आप ही मतलब कुछ आप ही का भी हिस्सा होगा। तो मुझे ये बताइए, सुबह कितने बजे जाते हैं, शाम तक कितने बजे लौटते हैं?
सवेरे सात बजे लग जाते हैं और, और शाम को छः बजे के करीब आते हैं।
हम्म। और जब बेचने जाते हैं मार्केट में तो क्या कहा जाता है, क्या दाम मिलता है?
वहाँ तो कम मिलता है जो होते हैं कम।
किसान पैदा करता है तब तक मद्दी है और किसान के हाथ से लेकर के फिर तेज़ी है।
बड़ी गहरी बात आपने कही है कि जब तक खेती करते हैं तब तक दाम उसके कम रहते हैं और जब बेचने का टाइम आता है तो और कम हो जाते हैं।
और कम है जाते हैं और बिकवे के बाद लेवे जाओ तो भाई दूने पैसों में मिलती है।
हाँ। अभी मुझे लग रहा है आप भी खेत से वापस आ रहे हैं अभी।
हाँ खेत से ही है।
मजदूरी करते हैं अपना खेत है?
मजदूरी करते हैं, खेती थोड़ी बहुत है।
हाँ, क्या क्या उगाते हैं अपने खेत में?
गन्ना है, लहा है, गेहूँ है।
तीनों के दाम मिलते हैं, लेकिन अंतर क्या रहता है दामों में?
अंतर तो बहुत रहता है। अपना है जाता है तो हज़ार बारह सौ तेरह सौ है जाता है और लेवे जाओ अब तो दो हज़ार है।
हम्म, बेचने जाओ तो तेरह सौ, लेने जाओ तो दो हज़ार का रेट।
दो हज़ार के रेट है।
अच्छा, तो ये क्या आप ज़्यादातर बेचते हैं जब जाते हैं तो?
ये बाज़ार में फड़ुआ लोग हैं हैं, मंडी ले जाओ, मंडी तो ज़्यादा बारे ले जाते हैं। अब कोई किसान थोड़े बार है वो अपने बाज़ार में ही फड़ुओं को दे आता है। अब काऊ रेट ले तो देने पड़ता है ज़रूरत।
हाँ, देना पड़ता था कि खराब ना हो, साथ पास में पड़े पड़े।
हाँ अब कोई ज़रूरत
अच्छा बाबा, एक सवाल आपसे है, सरकार कहती है कि साल में छह हज़ार रुपये किसानों के खाते में दिए, खासकर उन किसानों को जो कि छोटे किसान हैं। आपको क्या लगता है किसानों के लिए फैसला अच्छा है?
अब किसानों के लिए जिस पे ज़मीन है उसके लिए तो पैसा है क्योंकि उनके लिए खाते में पैसा आता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
और जिन पे ज़मीन नहीं है तो वे तो वैसे ही हैं जैसे वो अपने घर पे जैसे गुजर करते हैं
अब तो बात
हम्म।
वैसे ही। उनके लिए कोई आराम नहीं है।
अच्छा, मतलब आप क्या, अच्छा उनको कोई फायदा नहीं है।
उनके लिए कोई आराम नहीं है।
हम्म।
और उनके लिए पहले चाहे ये सरकार रही चाहे कोई और सरकार रही मतलब गरीब आदमी के लिए कोई आराम नहीं है।
किसान को क्या चाहिए?
किसान के लिए किसान के लिए क्या नहीं चाहिए? किसान को तो हर
किसान को डीजल भी महँगा है।
जो सरकार आने वाली वो तो ये कहते हैं कि किसान हमारा भगवान है लेकिन किसान के लिए कुछ नहीं है।
हाँ।
किसान पे तो हाथ पे की रोटी है किसान के लिए।
हाँ।
वो तो हाथ पे ही रोटी रख के खाएगा, उसके थाली नहीं मिलती उसी के लिए जो बैठ के चारपाई पे बैठे खा सके।
बहुत यहाँ के लोग ऐसी बातें कर रहे हैं जिस जो कि शायद आपको भी सुननी पड़ेगी, क्योंकि हमने बहुत सारी विधानसभा कवर की है, शायद आपको बहुत सारे किसानों से भी मिलवाया है, लेकिन जो यहाँ का अम्मापुर का जो किसान है, जहाँ पर गन्ना की जो बेल्ट है थोड़ी ज़्यादा है, वहाँ का किसान ये बात कह रहा है कि हालत ये है कि आज भी रोटी हाथी पर रख के खानी पड़ रही है, क्योंकि जेब की हालत बहुत ख़राब है और जो दाम है वो दो गुने दामों पे हम खरीदते हैं और बेचते आधे से कम दामों पे। यहाँ पे जो मजदूर खेती में करता है उनको कितना दिहाड़ी रहता है लगभग?
वो ऐसे ही ढाई सौ तीन सौ रुपये मिलता है, ज़्यादा नहीं है।
हम्म, सरकार ने जो एक पहल की है राशन देने की, कैसा उसको देखते हैं, क्या समझते हैं, ये सब चीज़ें ठीक है, किसान के लिए इतना काफ़ी होगा?
अब वो राशन पानी तो दे रही है और क्या है।
हम्म, क्या चाहिए आम आदमी को और एक किसान को क्या चाहिए?
हाँ अब क्या चाहिए उसके पास, जिसके पास ज़मीन है वो तो सही है भाई, जिसके पास कुछ नहीं है वो तो जैसे गुजर चल रही वैसे ही चलेगा।
लेकिन सरकार कहती है छोटे किसानों को हमने सालाना का जो है किसान सम्मान निधि में पैसा देना शुरू करा है, क्या ये पहल काफ़ी होगी किसानों के लिए?
अरे हमारे अमापुर विधानसभा से जो विधायक पहले रह चुके थे, उसकी मृत्यु हो गई, उसने कोई विकास नहीं किया है यहाँ पर, और नहीं पे आने वाले समय में कोई विधायक यहाँ पर काम करे। हमारे यहाँ पर खरंजा पर बहुत गंदगी हो रही है, यहाँ पर कोई कुछ नहीं देखता है।
अच्छा, एक बात मुझे बताइए, पाँच साल में आपने बताया कि क्या रहा क्या नहीं रहा, लेकिन किसान के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है जो आप उम्मीद करते हैं कि जो भी सरकार बने वो किसानों के लिए कम से कम ये पहल तो करे?
डीजल मद्दा होना चाहिए, ठीक है। हमारी गल डीएपी मद्दी होनी चाहिए, गल्ला पर रेट अच्छे होने चाहिए हमारे वहाँ पर। यहाँ पर रेट भी मद्दे हैं, डीएपी महंगी है, पंद्रह सौ रुपये की डीएपी है, साढ़े तीन सौ रुपये की यूरिया है, साढ़े नौ सौ का सिलेंडर है। हमारे यहाँ कोई फ़ायदा नहीं है।
मुद्दा तो देखो वैसे सरकार गल्ला दे रही है, महीने में दो बार भी दे रही है कायदे, लेकिन किसानों की हमारी समस्या आज गायें मतलब कहते खुली छोड़ दी, हमारे हम लोगों ने ही छोड़ी है, लेकिन इसके लिए सुविधाएं वो करते, गौशाला बनवाते जगह जगह, या किसानों के लिए प्रोत्साहन देते कि आप मुआवजा देंगे, गाय को पकड़ के रखो, है ना, तो गाय ये मतलब गाय नुकसान नहीं करती।
सरकार कह रही गौशाला के लिए भी लगभग पैसा देते हैं और ताकि जो है जानवरों को वहाँ रखा जाए।
देते रहे हैं, लेकिन यहाँ कोई सुनवाई नहीं है, मतलब कायदे दे रहे हैं, लेकिन यहाँ तो खुली घूम रहे हैं, मतलब कायदे।
अच्छा, ए, एक एक आम किसान को क्या चाहिए, सबसे ऐसी कौन सी चीज़ चाहिए जो लगता है कि विकास हो जाए?
किसान के लिए तो देखिए मैडम, किसान के लिए ये चाहिए कायदे मतलब गन्ना, मतलब कायदा है गन्ने यहाँ मतलब गन्ने की बेल्ट है, पंद्रह दिन में पेमेंट होना चाहिए, जो अपनी शादी विवाह या मतलब मकान कुछ बनवा सके, वो मतलब कायदा पिछले साल का ही हमारे यहाँ मतलब कायदा नहीं हुआ है पेमेंट।
क्या उम्र हो गई है खेती करते करते, कितने सालों से करते आ रहे हैं?
सत्ताईस साल हो गई।
सत्ताईस साल आपकी उम्र है। अच्छा मुझे बताइए समस्या क्या है किसानों के लिए, मुख्य समस्या क्या है?
सबसे बड़ी समस्या गायों की है, समझे, रात भर रखाते हैं हम गाय।
हम्म हम्म अच्छा, रात को आप जाते हैं देखने के लिए?
बिल्कुल।
कितने घंटे तक बैठते हैं खेतों में?
लगभग दो बजे आते हैं रात के।
अच्छा, और जाते कितने बजे हैं?
हाँ। सुबह शाम चले जाते हैं सात बजे।
शाम सात बजे से लेकर सुबह के रात के दो बजे तक, मतलब आप खेतों में रहते हैं?
हाँ, गायों से बहुत परेशान है।
जी मैं तो अभी स्टडी कर रहा हूँ। जी मैं अभी एल एल एम कर रहा हूँ।
अच्छा, क्या पढ़ाई कर रहे हैं? कहाँ रहते हैं?
मानपुर नगरिया गाँव में ही रहता हूँ।
वकील बनेंगे?
बन चुका हूँ।
बन गए, वकील हैं, लोगों की वकालत करनी पड़ेगी आपको लग रहा है?
करेंगे, बिल्कुल करेंगे, <laughs> बिल्कुल अभी भी कर ही रहे हैं। हाँ जी।
अच्छा, ये बताइए, पढ़े लिखे हैं यहाँ से, युवा भी है, युवा क्या सोचता है, सरकार कैसी होनी चाहिए?
सरकार सबसे पहले तो शिक्षा के स्तर पर ध्यान दे, जो दे भी रही है, और मुझे सरकार से कोई आपत्ति नहीं है, बढ़िया काम कर रही है। इससे पहले जो भी सरकार अखिलेश की थी वो भी, उसने भी काम किया था। सरकारें सभी अच्छा काम करती हैं, लेकिन पब्लिक है ये तो मत है, लोगों के रहते ही हैं, प्रॉब्लम तो आती रहती है।
ये देख लीजिए गांव है और कार्यक्रम भी किया था हमने, Ye Public Hai Sab Jaanti Hai. अम्मापुर विधानसभा में हूँ, हर विधानसभा का मन टटोलने की कोशिश कर रहे हैं और समझने की कोशिश कर रहे हैं कि इस बार किसको जो है क्या माहौल है और कौन सबसे आगे नज़र आ रहा है, इन सब बातों की चर्चा कर रहे हैं। देखिए, क्योंकि गांव में आए हैं तो गांव की खासियत यही होती है कि जब भी आप ऐसे कार्यक्रम कवर करते हैं तो इस तरीके से जो लोग हैं वो भी आ जाते हैं देखने के लिए, मिलने के लिए, बात करने के लिए। और क्योंकि अब विधानसभा का चुनाव है, इस सीट से तीसरे चरण में चुनाव होना है, तो यही जो पब्लिक है वो मन बना चुकी है कि उन्हें क्या करना है। कैमरा पर्सन राजीव के साथ मैं भावना, India TV, अम्मापुर विधानसभा।